नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे चैनल Dhaker Cricket में। दिल्ली कैपिटल को हराकर मुंबई इंडियंस ने आईपीएल 2022 की चार टीमें PLAY OFF की अब तय कर दी है। दोस्तों, रॉयल चैलेंजर बेंगलोर को बड़ी खुशखबरी मिली है क्योंकि अब रॉयल चैलेंजर बेंगलोर की टीम PLAY OFF में अपनी जगह पक्की कर चुकी है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे PLAY OFF की चार टीमों का पूरा समीकरण कि आखिरकार वो टीमें कब भिड़ने वाली हैं एक दूसरे के सामने। और साथ ही दोस्तों, हम आपको बताने वाले हैं आईपीएल 2022 के Pointstable में फिलहाल कौन सी टीम किस नंबर पर है, इसके बारे में हम आपको बताएंगे। और साथ ही दोस्तों, हम आपको बताने वाले हैं Orange Cap की रेस के टॉप फाइव बल्लेबाज व Purple Cap की रेस के टॉप फाइव गेंदबाजों के साथ साथ हम आपको आईपीएल 2022 के SixerKing के बारे में भी बताएंगे। तो दोस्तों, ये सब जानने के लिए बने रहें वीडियो के पूरे आखिर तक। और साथ ही आप भी चाहते हैं कि आपकी फेवरेट टीम PLAY OFF में शानदार परफॉर्मेंस करके फाइनल में अपनी जगह पक्की करे तो कर दीजिए इस वीडियो को दिल से एक लाइक और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। तो दोस्तों, PLAY OFF की रेस बची हुई थी आखिरी दो टीमों के बीच, जहां पर दिल्ली कैपिटल और रॉयल चैलेंजर बेंगलोर में से कोई एक टीम ही PLAY OFF में पहुंच सकती थी। अगर मुंबई इंडियंस को दिल्ली कैपिटल हरा देती तो दिल्ली कैपिटल PLAY OFF में जगह पक्की कर लेती, लेकिन दोस्तों इस मुकाबले में ऐसा नहीं हुआ और दिल्ली कैपिटल को मुंबई इंडियंस ने हरा दिया। और मुंबई इंडियंस की इस जीत के साथ ही अब रॉयल चैलेंजर बेंगलोर की टीम PLAY OFF में अपनी जगह पक्की कर चुकी है। तो दोस्तों, फिलहाल हम आपको बता दें कि PLAY OFF में अपनी जगह पक्की करने वाली चार टीमें आईपीएल 2022 की Gujarat Titans, Rajasthan Royals, Lucknow Super Giants और रॉयल चैलेंजर बेंगलोर रही हैं। तो वहीं पर बाकी सभी टीमें बाहर हो चुकी है। तो दोस्तों, हम जानते हैं कि इस समय कौन सी टीम किस नंबर पर रही है आईपीएल 2022 में। तो दोस्तों, फिलहाल हम बात करें नंबर 10 की, तो यहाँ पर मुंबई इंडियंस रही है जिन्हें चार मुकाबलों में जीत मिली है। तो नंबर 9 पर चेन्नई सुपर किंग्स रही है, इन्हें भी चार ही मुकाबले जीतने को मिले हैं। जबकि फिलहाल नंबर 8 पर सनराइज हैदराबाद हैं छः जीत के साथ। तो नंबर 7 पर पंजाब किंग्स है, इनके भी सात जीत हैं। जबकि पंजाब किंग्स और सनराइज हैदराबाद के बीच अभी एक आखिरी मुकाबला बचा हुआ है। जो टीम मुकाबला जीतेगी वो पहुंच जाएगी नंबर छः पर। जबकि फिलहाल नंबर छः पर कोलकाता नाइट राइडर्स है जिन्होंने छः मुकाबले जीते हैं। तो वहीं पर नंबर पाँच पर दिल्ली कैपिटल है जिनके चौदह अंक हैं, यानी कि सात मुकाबले जीते हैं। तो वहीं पर नंबर चार पर RCB की टीम है जिन्होंने आठ मुकाबले जीते हैं। जबकि दोस्तों हम बात करें नंबर तीन की, तो यहाँ पर लखनऊ सुपर जायंट्स है जिन्होंने नौ मुकाबले जीते हैं। तो नंबर दो पर राजस्थान रॉयल्स की टीम है, इन्होंने भी नौ ही मुकाबले जीते हैं। जबकि नंबर वन पर गुजरात टाइटंस है जिन्होंने दस मुकाबले जीते हैं। यानी कि दोस्तों देखा जाए तो दो नई टीमें इस समय PLAY OFF में जगह बनाने में कामयाब हुई है। जबकि अब तक आईपीएल का खिताब जीतने वाली सिर्फ एक ही टीम है, वो है राजस्थान रॉयल्स, जिन्होंने इस बार PLAY OFF में जगह बनाई है। यानी कि अगर बाकी तीन टीमें अगर राजस्थान रॉयल्स नहीं जीतती है इस बार आईपीएल का खिताब, तो फिर एक नया चैंपियन हमें देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आपके हिसाब से कौन सी दो टीमों के बीच फाइनल होगा, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वहीं पर दोस्तों हम बात करें इन मुकाबलों की कि आखिरकार इन टीमों के बीच मुकाबले कब खेले जाएंगे। तो दोस्तों आपको बता दें कि आईपीएल 2022 का पहला मुकाबला यानी कि क्वालिफायर वन कोलकाता में खेला जाएगा साढ़े सात बजे चौबीस मई को गुजरात टाइटंस और राजस्थान रॉयल्स के बीच। जबकि दोस्तों 25 मई को एलिमिनेटर खेला जाएगा, यह भी कोलकाता में ही खेला जाएगा लखनऊ सुपर जायंट्स और रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के बीच। वहीं पर दोस्तों अब हम बात करते हैं आईपीएल 2022 की Orange Cap की रेस के टॉप फाइव बल्लेबाजों के बारे में। तो दोस्तों फिलहाल Orange Cap की रेस की हम बात करें तो यहाँ पर नंबर पाँच पर मौजूद है डेविड वार्नर, जिन्होंने 12 मुकाबलों में 432 रन बनाए हैं, लेकिन अब इनकी टीम बाहर हो चुकी है तो अब ये कोई मुकाबला खेलते हुए नजर नहीं आएंगे। वहीं पर दोस्तों नंबर चार पर फेफ डुप्लेसिस हैं, जिनके चौदह मुकाबलों में चार सौ तैंतालीस रन हैं। ये अभी भी इस रेस में बने हुए रहेंगे क्योंकि टीम ने PLAY OFF में अपनी जगह पक्की कर ली है। तो वहीं पर दोस्तों नंबर तीन पर क्विंटन डिकॉक है, जिन्होंने चौदह मुकाबलों में 502 रन बनाए हैं और ये भी रेस में बने हुए हैं क्योंकि अभी भी इनकी टीम भी PLAY OFF में अपनी जगह पक्की कर चुकी है। तो वहीं पर दोस्तों नंबर दो की हम बात करें तो यहाँ पर के एल राहुल है, जिनके पाँच सौ सैंतीस रन हैं और PLAY OFF में ये भी कमाल कर सकते हैं। जबकि नंबर वन पर जोस बटलर बने हुए हैं, जिनके छह सौ उनतीस रन हैं। यानी कि देखा जाए तो सीधे तौर पर के एल राहुल और जोस बटलर के बीच टक्कर रहने वाली है। देखते हैं कि कौन सा खिलाड़ी यहाँ पर कमाल करके PLAY OFF में जो बेहतर परफॉर्मेंस करेगा वही जीतेगा Orange Cap आईपीएल 2022 का। वहीं पर दोस्तों आईपीएल 2022 के SixerKing की हम बात करें तो फिलहाल नंबर तीन पर लियाम लिविंगस्टोन है, जिनके उनतीस छक्के हैं। तो वहीं पर नंबर दो पर आंद्रे रसल है बत्तीस छक्कों के साथ, जबकि नंबर वन पर जोस बटलर है सैंतीस छक्कों के साथ। काफ़ी ज़्यादा चांस है कि जोस बटलर इस बार आईपीएल 2022 के SixerKing बने रहेंगे। वहीं पर दोस्तों अब हम बात करते हैं और Purple Cap की रेस के टॉप फाइव गेंदबाजों के बारे में। तो फिलहाल नंबर पाँच पर उमरान मलिक है, जिनके इक्कीस विकेट हैं। तो नंबर चार पर कुलदीप यादव है, इनके भी इक्कीस विकेट है, जबकि कुलदीप यादव अब कोई मुकाबला नहीं खेलेंगे, जबकि उमरान मलिक अभी आखिरी मुकाबला खेलना बाकी है। तो नंबर तीन पर कंगिसो रबाडा हैं, इनके भी बाईस विकेट हैं और ये अभी मुकाबला एक और खेलेंगे। जबकि नंबर दो पर वनिंदु हसरंगा है चौबीस विकेट के साथ, तो नंबर वन पर युजवेंद्र चहल है छब्बीस विकेट के साथ। यानी कि युजवेंद्र चहल और वनिंदु हसरंगा के बीच सीधे तौर पर इस बार Purple Cap की रेस रहने वाली है। तो दोस्तों आपके हिसाब से कौन सा बल्लेबाज कौन सा गेंदबाज जीतेगा Orange Cap और Purple Cap की रेस, साथ ही कौन सी टीम जीतेगी फाइनल, हमें कमेंट करके जरूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। धन्यवाद।